नमस्कार वीएलई भाइयों, मैं अश्वनी कुमार राजपूत आज आप सभी लोगों का आज की मुलाकात की श्रृंखला में पुनः स्वागत करता हूं। आज हम लोग यहां पे उपस्थित हुए हैं आप सभी वीएलई भाइयों को आयुष्मान भारत टू पॉइंट ज़ीरो पे जानकारी देने के लिए। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि अभी हमारा आयुष्मान भारत का टू पॉइंट ज़ीरो पोर्टल active हो गया है और B I S one point zero जो पहले से चल रहा था उसे डिसकंटिन्यू कर दिया गया है। तो B I S two point zero पे हम कैसे लॉग इन करते हैं, B I S two point zero पे Ayushman B I S two point zero पे कैसे वर्क होता है, ये सारी चीज़ों को जानकर के बारे में जानकारी देने के लिए आज स्टेट ऑफिस से मैं अश्वनी राजपूत और हमारे साथ लखनऊ के डिस्ट्रिक्ट मैनेजर श्री शरद श्रीवास्तव जी उपस्थित हैं, जो आपको इसके बारे में विस्तृत जानकारी देंगे और पोर्टल के थ्रू बताएंगे कि कैसे हम लोग B I S two point zero पे ayushman card बना सकते हैं। तो शरद जी, आपका स्वागत करता हूं। आप आज आए और हमारे वीएलई भाइयों को बताएं कि कैसे वो B I S two point zero में लॉगिन करेंगे और कैसे वो आयुष्मान भारत का कार्ड बनाएंगे बेनिफिशरीज का। और साथ ही मैं सभी वीएलई भाइयों से निवेदन करना चाहूंगा जो भी उपस्थित है कि वो उनकी कोई भी समस्या होती है तो कृपया नीचे दिए हुए चैट बॉक्स में अपनी समस्याओं को लिखते जाएं, ताकि हम इस कार्यक्रम के आखिरी में आपकी सभी समस्याओं का निदान कर सकें।
जिसकी हम लोग यहाँ जानकारी देने के लिए इकट्ठा हुए हैं, Ayushman Bharat B I S two point zero. जो हमारा पहले हम लोग जो आयुष्मान भारत काम करते थे वो वन पॉइंट ज़ीरो वर्जन पे काम करते थे, जो कि माइग्रेट होके अब टू पॉइंट ज़ीरो पे आ गया है। हम लोग आज इसके लिए इकट्ठा हुए हैं और आपको इसकी जानकारी देंगे कि हम जो B I S two point zero पे हम लोग इस पे कैसे काम करेंगे।
तो अभी हम एक आईडी से आपको बताएंगे लॉगिन कर कैसे लॉगिन करते हैं, हमें किस लिंक का इस्तेमाल करना है B I S two point zero में लॉगिन करने के लिए। और सबसे पहले एक और चीज मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूंगा कि बहुत सारे वीएलई भाइयों का क्वेश्चन आता है कि उनकी I D B I S two point zero पे वर्क नहीं कर रही। तो अभी तक की हमने अपनी तरफ से जो कुछ आइडियाज आईडी भेजी थी एन एच ए को B I S two point zero पे काम करने के लिए, उन्हीं को ही व्हाइट लिस्ट किया गया है। तो जिनकी भी आईडी पे आता है कि you are not registered, तो कृपया वो लोग अपनी आईडीज में अभी आपके डिस्ट्रिक्ट मैनेजर द्वारा डीएस के ग्रुप पे डेली डाला जा रहा है, गूगल फॉर्म लिंक के थ्रू बताया जा रहा है कि वो डिटेल्स भरे ताकि वो आईडीज व्हाइट लिस्ट हो सके। तो जिनकी भी आईडीज इस तरीके की है कि वो B I S two point zero पे लॉगिन नहीं कर पाते, तो कृपया उन्हें आप अपने डिस्ट्रिक्ट मैनेजर के साथ साझा करें। और डिटेल्स में हम बत, मैं बताना चाहूंगा आपको क्या क्या देना रहेगा। आपकी सी एस सी I D, आपका नाम, आपका ईमेल आईडी, आपका डिस्ट्रिक्ट, आपका आधार नंबर, आपका कॉन्टैक्ट नंबर, ये डिटेल्स मैंडेटरी डिटेल्स आपको भेजनी होगी ताकि आपकी आईडी को B I S two point zero पे एक्टिव किया जा सके।
उस, उस आईडी को एक्टिव होने के बाद ही आप B I S two point zero पे वर्क कर पाएंगे। भले ही आप B I S one point zero पे पहले से वर्क कर रहे थे, अगर वो टू पॉइंट ज़ीरो में माइग्रेट होके अप्रूव नहीं हुई है तो आप उसको लॉगिन नहीं कर पाएंगे। तो ये एक चीज बहुत ध्यान देने वाली है। और दूसरा रहता है कि हम लॉगिन जो करते हैं तो अभी बहुत सारे लोग पूछते हैं कि हम मोबाइल के थ्रू लॉगिन करेंगे। तो मोबाइल के थ्रू अगर आप लॉगिन करना चाहते हैं तो एक और चीज ध्यान देनी होगी कि आप उसी नंबर से मोबाइल ऐप को लॉगिन करें जो नंबर आपने B I S two point zero पे रजिस्ट्रेशन करते वक्त दिया था। अदरवाइज अगर आप किसी और नंबर से लॉगिन करते हैं तो डाटा फैच का एरर भी आ जाएगा और वो आईडी हम अपनी तरफ से देख नहीं पाएंगे। तो शरद जी, अगर आ, हमारे पास आ, बाकी चीजें उपलब्ध हो गई हो तो एक बार हमारे बी एल ई भाइयों को बताएं कि वो कौन से लिंक पे जाएंगे और कैसे लॉगिन करेंगे और आगे की प्रक्रिया क्या होगी।
हमारे पास आ, बाकी चीज़ें उपलब्ध हो गई हो तो एक बार हमारे बी एल ई कौन से लिंक पे जाएंगे और कैसे लॉगिन करेंगे और आगे की प्रक्रिया।
Thank you sir. सभी बी एल ई भाइयों को सबसे पहले ये बताना चाहेंगे कि
Thank you sir. सभी वी एल ई भाइयों को सबसे पहले ये बताना चाहेंगे,
हम लोग जो भी अभी तक करते थे वो हम लोग करते थे पी एम।
हम लोग जो भी अभी तक करते थे वो हम लोग करते थे P M J A Y dot C S C gov dot in पे। अब जो हमारा B I S two point zero का जो नया वर्जन आया है उस पर हम लोगों को जो यूज करना है, जो यू आर एल, वो हमको करना है Setu dot P M J A Y dot G O V dot in, जो कि आपके इस समय स्क्रीन पे देखिए दिख रहा है। इसमें हम क्लिक करेंगे, डैशबोर्ड ये हमारा ओपन हो गया। इस पे हम यहाँ पे रजिस्टर ऑब्लिक साइन इन का एक हमारा साइन दिख रहा है, इस पे हम क्लिक करेंगे। इसमें क्लिक करने के बाद देखिए ये हमारा जैसे ही सी एस सी कनेक्ट करेंगे हमारा डिजिटल सेवा पोर्टल खुल जाएगा। हम अपना उसी तरह डिजिटल सेवा आईडी डालेंगे।
Ninety one plus.
ये का तो हमको जब ओपन करेंगे, हमारे बहुत से वी एल ई भाई क्या करते हैं, सबसे पहले ये हमारा P M J Y sec data सबसे नंबर वन पे इसको खोल लेते हैं और search by H H I D पे क्लिक करते हैं और यहाँ से अपना स्टेट सेलेक्ट करते हैं। तो देखिए हम आपको बता दें, यहाँ पे जब हम जाएंगे इसके नंबर वन पे तो यहाँ पे अपना स्टेट नहीं आएगा।
शरद जी, मैं यहाँ पे एक क्वेश्चन करना चाहूंगा, मतलब
हमें सर्च करना है, वो हमें सर्च करना है P M J Y consolidated data पे सर, बिल्कुल
अच्छा, जो भी वी एल ई भाई हमारे कार्ड बनाना चाहते हैं तो मैं उनको बताना चाहूंगा कि वो पीएमजे सेक डेटा पे ना जा करके पीएमजे कंसोलिडेटेड डेटा पे जाएंगे।
P M J Y consolidated data पे गए। उसके बाद हमें beneficiary search by H H I D पे सेलेक्ट करना है जो कि सेकंड नंबर पे दिख रहा है। अब यहाँ पे हम लोग सबसे पहले ये देखिए हमारा स्टेट शो करने लगा, उत्तर प्रदेश सेलेक्ट किया। उसके बाद यहाँ पे हम लोग की पहले आती थी सर्च बेनिफिशियरी डिटेल, उसमें हम लोग को यहाँ पे सेलेक्ट आईडी टाइप में आधार, P M J Y I D और फैमिली आईडी आती है। हमें P M J Y I D जो भी आ, हम लोग अंत्योदय राशन कार्ड के जो भी लाभार्थियों का बनाते थे, अब उसमें अंत्योदय लिख के नहीं आता है, हमें यहाँ पे P M J Y I D से सर्च करना है। जिनका हम एच एच I D से सर्च करते हैं उनको हमें फैमिली आईडी में जाके सर्च करना है। मैं आप लोग को एक लाइव डेमो दिखाता हूँ। एक मेरे पास एच एच I D है बेनिफिशियरी की, उसमें हम सबसे पहले फैमिली आईडी में गए। अब यहाँ पे हम
एक सेकेंड शरद जी, मैं थोड़ा सा पूछना चाहूंगा आपसे कि जैसे हम फैमिली आईडी में जा रहे हैं तो और एच एच I D और तीन चीजें यहाँ पे दिख रही है, family I D, P M J I D और आधार।
जी सर।
तो ये तीनों किस तरीके से यूज करनी है? कब हमारा वी एल ई भाई फैमिली आईडी लेगा, कब हमारा वी एल ई भाई पीएमजे आईडी सेलेक्ट करेगा और कब वो आधार सेलेक्ट करके आगे बढ़ेगा।
सर बिल्कुल सर, देखिए आधार के लिए है कि अभी आधार हमारा कई सेक डेटा से लिंक नहीं है, इसलिए आधार से हमको नहीं करना है। हमें P M J Y I D तब तब सेलेक्ट करनी है जब हम अंत्योदय कार्ड, जो भी हमारे अंत्योदय के लाभार्थी हैं और जो हमारे पीएम के जो माननीय प्रधानमंत्री जी का जिनके पास लेटर गया था, जिनकी H H I D generate है, वो हमारे जो भाई जो है रहेंगे वो फैमिली आईडी जब हम सेलेक्ट करेंगे, ये देखिए यहाँ पे हमने फैमिली आईडी सेलेक्ट करी और एच एच I D जब हम यहाँ पे टाइप करेंगे तो वो उनका आएगा। ये मेरे पास एक एच एच I D है, ये गेट डिटेल्स में गए, आईडी अर्बन की है कि रूरल की है, ठीक है। हमने यहाँ पे अर्बन सेलेक्ट किया, फैमिली आईडी में एच एच I D डाली, गेट डिटेल्स में गए। अब इसमें हमको फैमिली में किसी का भी कार्ड नहीं बना, फैमिली मेंबर का कार्ड अगर बन गया होगा उनके आगे कार्ड स्टेटस में यहाँ पे हम लोगों को दिख जाएगा आइडेंटिफाइड। यहाँ पे हम लोग एक्शन में गए, ऑथेंटिकेटेड एंड आइडेंटिटी में आए।
जैसा कि अभी हम लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हैं तो हमने एक एच एच I D डाली और देखा कि उसका कार्ड स्टेटस जो है वो अनआइडेंटिफाइड दिखा रहा है, यानी अभी भी उस फैमिली मेंबर का के वाई सी नहीं हुआ है आयुष्मान में। तो हमने उसको डालने के बाद सर्च किया और वो लोड हो रहा है उसका डाटा। एक चीज मैं शरद जी आपसे पूछना चाहूंगा, जैसे अर्बन और रूरल का जो सबसे पहले दिखता है, तो जो भी वी एल ई भाई हमारे रूरल में है उन्हें रूरल करना रहेगा और जो हमारे अर्बन के वी एल ई है वो अर्बन सेलेक्ट करेंगे।
जी सर, श्योर सर। जो अर्बन में वी एल ई है वो सबसे पहले हमारा अर्बन और रूरल में अर्बन सेलेक्ट करेंगे, अर्बन का वी एल ई, और अगर रूरल वी एल ई से मतलब नहीं है, बेनिफिशियरी कहाँ का है ये हमारा वो होता है कि बेनिफिशियरी हमारा अगर रूरल का है तो हमें रूरल सेलेक्ट करना है, अगर बेनिफिशियरी हमारा अर्बन का है तो अर्बन का सेलेक्ट करना है।
मेन चीज है, मतलब वी एल ई कहीं का भी है।
वी एल ई हमारा अर्बन रूरल कहीं का भी हो, वी एल ई हमारा कोई।
ओके, तो वो अर्बन और रूरल हमें बेनिफिशियरी के हिसाब से सेलेक्ट करना होगा कि बेनिफिशियरी अर्बन है या रूरल है।
जी सर, जी सर।
बेनिफिशरी का हमको सबसे पहले मोबाइल नंबर डालना है। कोशिश ये करनी है कि बेनिफिशरी का वो मोबाइल नंबर डालें जो भी जो उसका आधार पे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर हो। अब यहाँ पे बेनिफिशरी का आधार नंबर डालेंगे,
क्लिक करेंगे।
लास्ट में सिक्स वन जीरो एट है उस नंबर पे ओ टी पी गई है,
टैब से किसका लिंक
जीरो एट, हाँ
टैब का है।
इसीलिए तो कह रहे थे ये देख लो। हाँ नहीं, ये नंबर नहीं लगा, समीम में नहीं लगा, इसीलिए हम बोल रहे थे।
तो जैसा कि अभी आप लोगों को स्क्रीन पे दिख रहा है अली भाई, तो जैसे ही हम वहाँ पे उनका मोबाइल नंबर और आधार नंबर दोनों ही अपडेट करके गेट ओ टी पी के क्लिक कर देंगे तो हमें एक उनके रजिस्टर्ड नंबर पे जो कि आधार के साथ लिंक है उस पर एक ओ टी पी प्राप्त होगा और हम नेक्स्ट को पे क्लिक कर देंगे।
जैसा कि दिख रहा है भाई, तो जैसे ही उनका मोबाइल नंबर और आधार नंबर दोनों ही अपडेट करके क्लिक कर देंगे तो हमें एक के रजिस्टर्ड नंबर पे जो कि लिंक है उस पर ओ टी पी प्राप्त होगा और हम नेक्स्ट।
नंबर हम चाहे कोई भी डालें इसमें, उससे कोई मतलब नहीं है।
और नंबर हम चाहे कोई भी डालें इसमें, उससे कोई मतलब नहीं है।
यहाँ पे मोबाइल नंबर कोई भी डाल सकते हैं, बट
यहाँ
हाँ वो
हमारा जो भी ओ टी पी जाएगा वो हमारे
पे मोबाइल नंबर कोई भी डाल सकते हैं।
हम्म हम्म बात हुई? हाँ, ओ टी पी बताओ। बता रहे। ओ टी पी डालेंगे। इनकी ये के वाई सी डिटेल आ गई, Shamim care of Nasir Ali male, date of birth, इनकी पूरी डिटेल आ गई। ये देखिए, ये अब बेनिफिशियरी की ये पूरी डिटेल आ गई। अब हम यहाँ पे इसको नेक्स्ट करेंगे, यहाँ पे स्टेट पे स्टेट सेलेक्ट करेंगे।
जैसा कि अभी हमारे वीएलई भाई आपको स्क्रीन जो दिख रही है वहां पे आप देखिए कि जैसे ही हमने बेनिफिशियरी का ओ टी पी डाला और ओ टी पी फेच होने के बाद में हमारे पास जो अगली स्क्रीन है वो कुछ इस तरीके से दिखाई देगी। इस स्क्रीन पे जाने के बाद हमें कुछ डिटेल्स यहाँ पे चेक करनी होंगी, जैसे कि स्टेट, हम अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे, डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेंगे, इसके बगल में टाउन और वार्ड। क्योंकि ये अर्बन का बेनिफिशियरी है इसलिए यहाँ पे वार्ड के लिए पूछा जा रहा है। अगर वो रूरल का होगा तो वहाँ पे ग्राम पंचायत और ये चीजें हमें सेलेक्ट करने को आएंगी। जैसे ही हम वो सेलेक्ट कर लेते हैं तो उसके नीचे की जो स्क्रीन है आप देखिए यहाँ पे एक चेकबॉक्स दिया रहेगा, I hereby declare the details furnished above are true. तो हमें इस वाली उस पर टिक करके नीचे दिए हुए कैप्चा को इंटर करना है और सबमिट कर देना है। जैसे ही हम सबमिट करेंगे के वाई सी डन हो जाएगी और उसका स्टेटस हमें पेंडिंग में शो करने लगेगा। जैसे ही वो पेंडिंग से अप्रूव में आ जाएगा तो पुराना प्रोसेस है, जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि जो डाटा हमने के वाई सी किया है इसके अप्रूवल की अथॉरिटी एन एच ए और एस एच ए की होती है। जैसे ही वहां पे डिटेल्स मैच हो जाती है हमारी दी हुई डिटेल्स और उनकी डिटेल्स से, तो कार्ड अप्रूव हो जाएगा। तो इस प्रोसेस के थ्रू हम लोग के वाई सी कंप्लीट कर पाएंगे। कोई भी लेंथी प्रोसेस नहीं है। कभी कभी सिस्टम में लोड होने की वजह से दिक्कत आ सकती है, टाइम लग सकता है, तो उसके लिए घबराए नहीं, थोड़ी देर वेट करें और वो सही हो जाएगा। अब हम लोग आते हैं, जैसा कि हमने अभी जाना कि के वाई सी कैसे कर सकते हैं। दूसरी चीज हम इसमें जानेंगे कि हमने जो भी B I S one point zero में कार्ड बनाए होते हैं किसी भी बेनिफिशियरी के, अगर वो बेनिफिशियरी चाहता है कि हमारा वो कार्ड वो डाउनलोड कर दे तो इस पोर्टल पे उसकी भी सुविधा प्रदान की गई है। आप पिछले बनाए हुए कार्ड को यहाँ पे डाउनलोड भी कर सकते हैं। आपको सिर्फ अपने जो दाहिने हाथ पे हमको हमारे बाएं हाथ पे स्क्रीन दिखाई देगी, वहां पे नीचे जाना है और देखना है download card B I S one point zero, जैसा कि अभी शरद जी सेलेक्ट करके दिखाएंगे।
यहाँ पे अपना स्टेट सेलेक्ट करने के बाद I have Aadhaar, Aadhaar number डालेंगे। यहाँ पे गए।
वेरीफाई पे क्लिक कर देंगे। वेरीफाई पे क्लिक करते ही जो कार्ड है वो डाउनलोड हो जाएगा। तो यहाँ पे वीएलई भाइयों मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा कि हमें किसी का भी कार्ड डाउनलोड करने के लिए उसका आधार कार्ड होना और आधार कार्ड पे जो नंबर रजिस्टर्ड है उसका होना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि यहाँ पे हमने देखा कि आप जब डाउनलोड कर रहे हैं तो ओ टी पी, फिंगर, iris और फेस, दो चीजें बहुत ही जरूरी है।
किसी का भी कार्ड डाउनलोड उसका आधार कार्ड हो, आधार होना बहुत आवश्यक है। यहाँ पे कि आप जब डाउनलोड कर रहे हैं तो O T P, फिंगर, आईरिस, वो चीजें बहुत ही जरूरी है।
अब हम उसका कार्ड डाउनलोड करके उसको दे सकते हैं। ये है B I S one point zero और इसमें ज़रूरी नहीं है कि जो कार्ड आपने बनाए हैं सिर्फ आप उन्हीं को डाउनलोड कर सकते हो। कोई भी बेनिफिशियरी आपके पास आता है आयुष्मान का और वो आपसे पूछता है आपकी उसको कार्ड चाहिए, तो आप उसको यहाँ से कार्ड डाउनलोड करके प्रोवाइड भी करा सकते हैं। तो अभी तक हमने दो चीज़ों को जाना, हम किस तरीके से B I S two point zero portal को लॉगिन करेंगे, कैसे किसी बेनिफिशियरी को सर्च करेंगे, हमें कहाँ पे जाना है और पुराने कार्ड को हम किस प्रकार से डाउनलोड कर सकते हैं।
पुराने कार्ड को हम किस प्रकार से डाउनलोड कर सकते उसी तरीके
सेम उसी तरीके से अब हम आगे आएंगे और देखेंगे कि हमने जो B I S two point zero के थ्रू यानी जो नए कार्ड बनाए हैं उनको हम कहाँ से डाउनलोड करेंगे।
से हम नए कार्ड बनाए हैं।
तो उसके लिए हम अपनी आगे की प्रोसेस पे चलेंगे। तो जैसे हमारे पास अभी लेबर कार्ड से भी आयुष्मान बनता है, ये इसी योजना में लेबर के लिए भी आयुष्मान में जोड़ा गया है।
जैसे हमारे पास अभी लेबर कार्ड से भी आयुष्मान बनता है, ये में
तो लेबर कार्ड में कार्ड बनाने के लिए वी एल ई भाइयों को हमारे उसके नीचे इंटीग्रेटेड स्टेट स्कीम्स करके एक टैब दिखेगा, उसके थ्रू जाना होगा।
है तो लेबर कार्ड में इंटीग्रेटेड
तो शरद जी एक बार बताएं कि ये लेबर कार्ड के थ्रू हम कैसे आयुष्मान बना सकते हैं।
उसके थ्रू जाना होगा। सर जी बताएं कि ये लेबर कार्ड के थ्रू हम कैसे आयुष्मान
बिल्कुल सर, इसमें सबसे पहले जब हमको अपने लेबर कार्ड का बना
सबसे पहले जब हमको अपने बनाना होगा उसके लिए हमें यहाँ पे जाना होगा इंटीग्रेटेड स्टेट स्कीम्स में। सेलेक्ट करने के बाद हमारा देखिए सबसे पहले ऊपर लिखा है search by I D. Search by I D में गए, यहाँ पे भी वही चीज आई, अर्बन है कि रूरल का है। करने के बाद हमारा ये देखिए स्टेट में उत्तर प्रदेश सेलेक्ट किए, उसके बाद यहाँ पे हमारी दो स्कीम आती है, एक पंडित दीनदयाल उपाध्याय और एक हमारा आता है B O C W, building and other construction worker. ये हमारे जितने भी लेबर डिपार्टमेंट में रजिस्टर्ड लेबर हैं उन वो हमारे इस लाभार्थी पी एम जे वाई योजना में लाभान्वित के लिए इनको लाभार्थी बनाया गया है। आप लोग एक चीज याद रखिएगा, जो ई श्रम कार्ड जो बने हैं उनका नहीं बनेगा, जो W C O B O C W बनेंगे सिर्फ उनका होगा, जो लेबर में रजिस्टर्ड हो गए। यहाँ से हम इस पे जाएंगे, अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे और डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद जो उनका लेबर रजिस्ट्रेशन नंबर होगा वो रजिस्ट्रेशन नंबर इसमें डाल के यहाँ पे डिटेल्स उनका बनाएंगे। कोई भी अंत्योदय नहीं ढूंढेगा कि हमारा ये अंत्योदय नहीं आ रहा है, कोई हमारा ये नहीं ढूंढेगा ढूंढेगा कि हमारा लेबर कार्ड नहीं आ रहा है। हम इंटीग्रेटेड स्कीम में जाके building and other construction worker में जाएंगे, वो हमारा लेबर कार्ड में हो जाएगा। और हमको जब भी अपने डैशबोर्ड में जाना है, हमें ये याद रखना है कि P M J Y consolidated data से ही हमको अपनी पोर्टल ओपन करना है, तभी हमारा स्टेट सेलेक्ट होगा। अगर हम P M J Y sec data पे जाएंगे तो हमारा स्टेट शो नहीं करेगा। धन्यवाद।
ठीक है, तो अभी जैसा कि शरद जी ने हमको बताया कि आ, हम कैसे कैसे टैब्स के थ्रू हम डिफरेंट कैटेगरीज में ayushman card बना सकते हैं। तो आ, मुझे आशा है कि आज आप सभी वी एल ई भाई जान चुके होंगे कि हमने B I B I S two point zero किस तरीके से काम कर रहा है और ये कितना आसान है।
मुझे आशा है जान चुके हो।
पहले की सारी कमियों को दूर किया गया है।
हम कार्ड
हम कहीं भी डाउनलोड कर सकते हैं, किसी का भी डाउनलोड करके लाभार्थी को प्रदान कर सकते हैं और किन किन तरीकों से हम कार्ड का रजिस्ट्रेशन, लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन अपने पोर्टल से कर सकते हैं। इसके अलावा अगर किसी को कभी भी कोई दिक्कत होती है, किसी वी एल ई भाई को कोई जानकारी चाहिए तो वो मुझसे या अपनी जिला प्रशासन टीम से, जिला टीम से संपर्क कर सकता है। तो आज के लिए आ, आ, मेरे ख्याल से हमारी तरफ से, हमने अपनी तरफ से आयुष्मान की सारी डिटेल्स आपको दे दी गई है। अगर फिर भी किसी की कोई क्वेरी होती है तो कृपया आप हमसे या डिस्ट्रिक्ट टीम से संपर्क करें।
संपर्क करें।
आज के लिए मैं आज्ञा चाहूंगा।
आज के लिए मैं आज्ञा चाहूंगा।
अगले बुधवार को हम फिर से मिलेंगे किसी एक नई सर्विस के साथ में, एक नई जानकारी के साथ में।
एक नई सर्विस के साथ
तब तक के लिए आप सभी वी एल ई भाइयों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आप लोगों ने टाइम निकाल करके हमारे इस कार्यक्रम से जुड़े और जानकारी प्राप्त की।
के लिए आप सभी मेरे भाइयों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे इस कार्यक्रम से जुड़े और
शरद जी, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आपने हमारे वी एल ई भाइयों को बताया।
सर जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि
भाइयों को।
तब तक के लिए धन्यवाद।